हेलो नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है क्योंकि आज मैं शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे ज़बरदस्त kitchen के टिप्स जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। तो बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। तो मैं बनाने वाली हूँ स्प्राउट्स मूंग और चने का। तो इसके लिए मैंने एक एक कटोरी ले लिया है एक बड़े बोल में और इनको मैं पहले अच्छे से वॉश कर लूँगी। वॉश करने के बाद में हमें इसे भिगो करके रख देना है लगभग छः से सात घंटे के लिए, या फिर आप इस काम को ओवरनाइट कर सकते हैं। तो रात में मैंने ये भिगो दिए थे और ये सुबह में अच्छे से फूल गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं बोल ऊपर तक भर चुका है। तो पानी को हमें निकाल देना है और अच्छे से एक बारी फिर से वॉश कर लेना है क्योंकि हमें इसके स्प्राउट तैयार करने हैं और जो रात भर पानी इसमें भीगा रहा उसमें फिर स्मेल हो चुकी होगी। तो अभी मैंने एक जाली ले ली है जिसमें नीचे थोड़ा सा स्टैंड रखा है। अगर इस तरह की जाली नहीं हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम एक कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो स्ट्रेनर था उसमें मैंने मूंग को रख दिया है और नीचे इस तरह से एक कटोरी हमें लगा देनी है। बेसिकली कॉन्सेप्ट ये है कि इस जाली से हवा पास हो जानी चाहिए। तो ये देखिए दो उंगली जितना इसमें गैप है, इसमें से हवा पास होएगी तो हमारे मूंग के अच्छे से स्प्राउट्स तैयार हो जाएंगे। और इसके ऊपर अब हम ढक्कन लगा करके रख देंगे और दिन में लगभग दो से तीन बार आपको इस पर पानी छिड़क देना है। तो मूंग के लिए ये वाला तरीका आपको अपनाना है और चने के लिए दूसरा वाला तरीका। चने को स्प्राउट करने के लिए आपको जाली या नेट में नहीं रखना है, उसे आपको एक बंद डब्बे में ही रखना है। तो ये आप देख सकते हैं मूंग के लिए अगर इस तरह की जाली अगर आपके पास हो जिसमें हम वेजिटेबल्स वगैरह को वॉश करने के लिए यूज़ करते हैं तो आप इसमें भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें नीचे स्टैंड होता है तो ये एकदम फ्लैट सरफेस पे टिकता नहीं है, थोड़ा सा हाइट इसको मिल जाती है तो ये अच्छे से स्प्राउट हो जाता है नीचे से भी। और ये देखिए दिन में दो या तीन बारी आपको थोड़ा सा पानी इस पर स्प्रिंकल कर देना है और नीचे कटोरी होने की वजह से जो भी एक्सेस वाटर है वो उसमें आ जाएगा। और चने को स्प्राउट करने के लिए पानी सारा मैंने निकाल दिया था और एक बंद डब्बे में आपको इसे ढक करके रख देना है। और ये आप तीन से चार घंटे के बाद में देखेंगे तो इस तरीके से छोटे-छोटे स्प्राउट से निकल आए हैं। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दिया है। चने में आपको बिल्कुल भी पानी स्प्रिंकल नहीं करना है। और इन स्प्राउट्स को अच्छे से तैयार करने के लिए आपको किचन के एक डार्क साइड में रख देना है जहाँ पे धूप बिल्कुल भी ना लगे। अगर धूप लगेगी तो ये हमारे स्प्राउट्स बिल्कुल तैयार नहीं होंगे और ये ख़राब हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं चने भी बहुत ही अच्छे से स्प्राउट्स हो चुके हैं और मूंग भी बहुत ही अच्छे से स्प्राउट हो चुकी है। कैसी लगी ये वाली टिप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब अगली टिप है मलाई से मक्खन तैयार करने के लिए, क्योंकि अभी थोड़ी-थोड़ी सर्दियाँ आ चुकी हैं और इस ठंड में मक्खन तैयार करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए मैंने मिक्सी का जार लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा गुनगुना पानी डाल दिया है। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे मलाई। तो मलाई को मैंने फ्रिज में से निकाल करके रख ली थी और आधे घंटे बाहर ही इसे कवर करके रख दिया था। और अब मैं इसे मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। तो मलाई हमें थोड़ी ही डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी, नहीं तो ये मिक्सी के बाहर निकल आएगी।
बस मैंने वन स्पीड पे इसे चलाया है और ये आप देख सकते हैं ये इस तरीके से पतला सा रहेगा। तो अब हमें इसमें नॉर्मल पानी डालना है। अब हमें गर्म पानी नहीं डालना है, नॉर्मल पानी डालना है, क्योंकि अभी ज़्यादा ठंड नहीं आई है। अगर ज़्यादा ठंड आ चुकी हो तो फिर आप सेकेंड टाइम जब पानी ऐड करें तो वो थोड़ा सा गर्म ही डालिएगा। और मिक्सी को चला लिया है और ये मक्खन देखिए कितनी आसानी से निकल आया। इसी तरीके से बाकी भी हम तैयार कर लेंगे। तो मैंने वापस से थोड़ा सा गर्म पानी डाला है, दो तीन चम्मच मलाई डाल दी है, कवर करके हम इसे चला लेंगे। और जब हम इस मक्खन को एक बर्तन में जिसमें भी आपको निकालना है तो उसमें थोड़ा सा गर्म पानी ज़रूर से ऐड कर लें। गर्म पानी डालने से मक्खन नीचे तली में नहीं चिपकता है, ये देखिए। तो इस तरीके से सर्दियों में आप मक्खन को मिक्सी के जार में डाल करके बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं, क्योंकि इन दिनों में दिक्कत ये होती है जब हम मलाई से मक्खन निकालते हैं तो वो बिल्कुल पानी पानी जैसा होता है, बहुत टाइम लगाने के बावजूद मक्खन अलग नहीं हो पाता है। तो ये वाला टिप आपको कैसा लगा? अगर थोड़ा सा भी वीडियो आपको यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं ताकि मैं यूज़फुल वीडियोस आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लेकर के आती रहूँ। और ये देखिए जो दूसरी बार मैंने डाला था वो भी अच्छे से तैयार हो चुका है। मक्खन कितनी आसानी से अलग हो चुका है। तो अगर गर्मियाँ हों तो आप आइस डाल सकते हैं और अगर सर्दी हो तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल करके इस तरीके से मक्खन तैयार कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कितना खूब सारा मक्खन निकल आया है और बिल्कुल भी मेहनत हमारी इसमें नहीं लगती है। तो बैचेस में आपको मलाई मिक्सी के जार में डालनी है और थोड़ा सा पानी ऐड करके फिर आपको मिक्सी को चला लेना है। तो इसी तरीके से अब मैं और भी मक्खन निकाल लूँगी और फिर हम मक्खन को अच्छे से एक दो बारी वॉश करेंगे और फिर इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। तो ये मैंने सारा मक्खन निकाल लिया है, इसे मैंने वॉश कर लिया दो तीन बारी साफ़ पानी में और फिर मैं इसका घी बनाऊंगी। तो कैसी लगी ये वाली टिप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो घी हो चुका है तैयार। अब अगली वाली टिप है, जब भी आप स्टफिंग वाले पराठे तैयार करते हैं तो अगर आप इस तरीके से पराठा बेलेंगे तो स्टफिंग अच्छे से हर जगह फैलेगी। ऐसा नहीं रहेगा कि कहीं पे स्टफिंग आ रही है, कहीं पे मसाला आ रहा है, कहीं पे नहीं आ रहा है। तो इसके लिए जब भी आप पराठा बेलें तो ये आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। हम इस तरीके से जब इसे फ़ोल्ड करते हैं और फ़ोल्ड करने के बाद में ऊपर से हम वापस से इसे अंदर ही फ़ोल्ड करके अगर बेल लेंगे तो स्टफिंग अच्छे से फैलेगी नहीं। ऊपर आपको इस तरीके से एक्स्ट्रा ये जो आटा है ये हमें हटा देना है और फिर हमें इसे बेलेंगे तो अच्छे से आपकी स्टफिंग फैलेगी हर जगह और पराठा भी फूला सा तैयार होता है। तो ये बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है। इस तरीके से आप पराठे बनाएंगे तो स्टफिंग हर जगह फैलेगी और अच्छे से फैलेगी, इवनली फैलेगी और पराठा भी फूला फूला तैयार होगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा फिर। तो जब पराठे में मसाला हर जगह अच्छे से आता है, बराबर मात्रा में आता है, तो पराठा टेस्टी भी लगता है और अच्छा भी लगता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको यूज़फुल लग रही होगी। लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों में, अपने फैमिली में और फ्रेंड्स में, ताकि ये कुछ आसान से टिप्स उनके भी काम आ सकें। अब बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ। जब भी आप अपनी मिठाइयों में, अपनी रेसिपीज़ में हरी इलायची का पाउडर यूज़ करते हैं, तो आप मार्केट वाला अगर यूज़ करते हैं तो आपको मैं एक आसान तरीका बताती हूँ जिससे आप घर पे ही हरी इलायची का पाउडर तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ले लेना है हरी इलायची और इसे आपको ड्राई रोस्ट कर लेना है एक से दो मिनट लो हीट पे, कम आंच पे। तो ये आप देख सकते हैं ये फूले फूले से हो जाते हैं और क्रिस्पी हो जाते हैं। तो इसे पीसने में बहुत ही आसानी हो जाती है और एकदम फाइन पाउडर इसका तैयार भी हो जाएगा। बस आपको थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम मिक्सी के जार में डालेंगे, थोड़ी सी चीनी डाल करके पीस लेंगे, क्योंकि बहुत ही कम क्वांटिटी में मैंने पीसा है तो थोड़ी सी चीनी डाल दी तो ये ज़्यादा हो जाता है क्वांटिटी में और आसानी से पीस जाता है। तो अगर आपको इसमें थोड़े से रेशे लगें तो आप इसे एक बारी छान लें और वापस से पीस लें। तो ये अभी एकदम परफेक्ट है। मैंने इसे एक एयरटाइट डब्बे में डाल दिया है और इसे ढक करके हम इसे रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे मेरे कुछ ऐसे छोटे-छोटे यूज़फुल टिप्स जो मेरे काफ़ी काम आते हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ मेरी ये वीडियो आपके भी काफ़ी काम आएगी और आपके किचन के काम को और आसान और बेहतर बना सकेगी। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो यूज़फुल लगी हो, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इन टिप्स को फॉलो कर सके, उनका भी किचन का काम और आसान और बेहतर बन सके। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सबसे अच्छी और बेस्ट टिप कौन सी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन है, इसे दबाएं, घंटी को दबाने के बाद में ऑल पे क्लिक कर दे ताकि ऑल अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को प्लीज़ लाइक किए बगैर बिल्कुल भी ना जाएं। Thank you for watching, stay connected.